हेलो बच्चों, आपका अपने Tutor Talk Channel में स्वागत है। आज की वीडियो में हम एक इम्पोर्टेंट टॉपिक कर रहे हैं, Equation of Continuity की बात करेंगे। इसमें हम Equation of Continuity की डेरिवेशन सॉल्व करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये class 11 physics का, Mechanical Properties of Fluids का। सबसे पहले एक बार इसकी डेफिनेशन रीड कर लेते हैं। इसकी डेफिनेशन हमें क्या बताती है? For an ideal fluid the product of cross section. Ideal fluid क्या होता है मैं अभी आपको बताता हूँ, लेकिन ये बता रहे एक पाइप है जो कि नॉन यूनिफॉर्म पाइप है, यहाँ पर लिया गया नॉन यूनिफॉर्म है ये, यानी कि इसका ये वाला जो एंड है वो बड़ा है और ये वाला जो इसका एंड है क्रॉस सेक्शन है, मतलब ये छोटा है। यहाँ से फ्लूइड एंटर कर रहा है और इस तरफ से मान लो फ्लूइड बाहर आ रहा है। तो ये कह रहा है product of area of cross section, जो इसका एरिया होगा अगर उसका प्रोडक्ट किया जाए किससे, वेलोसिटी ऑफ फ्लूइड से, कि जिस वेलोसिटी से यहाँ से फ्लूइड एंटर कर रहा है उसकी वेलोसिटी की वैल्यू और ये एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन की वैल्यू को जब आपस में मल्टीप्लाई किया जाता है, प्रोडक्ट, प्रोडक्ट निकाला जाता है, तो वो क्या होता है, हमेशा कांस्टेंट होता है at any point along the pipe, यानी कि पाइप के किसी भी पॉइंट पर, चाहे मान लीजिए हम बिल्कुल एंड वाला पॉइंट ले लेते हैं और इसका जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन होगा और जिस वेलोसिटी से यहाँ से फ्लूइड बाहर आ रहा होगा, इन दोनों का प्रोडक्ट और इन दोनों का प्रोडक्ट वह सेम होगा। इसके अलावा ये नहीं कि स्टार्टिंग और एंड वाले में, बीच में भी अगर कोई पॉइंट ले लेते हैं, जैसे मान लीजिए एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, यानी कि मोटाई है पाइप की, जिसे ए थ्री लिया इसके एरिया को, और इसी पॉइंट से जिस वेलोसिटी से फ्लूइड जा रहा होगा उसकी वैल्यू को लिया और इन दोनों को अगर आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो वो एवरी पॉइंट पर वैल्यू सेम आएगी प्रोडक्ट की। इस तरह से इसकी डिफाइन क्लियर होती है कि for an ideal fluid the product of cross section area, यानी कि ये cross section area of the pipe and velocity of the fluid, और जो वेलोसिटी है at any point along the pipe is constant. अब नेक्स्ट टॉपिक है कि ये एवरी फ्लूइड पे अप्लाई नहीं होता, किस पे अप्लाई होता, आइडियल फ्लूइड पर। अब आइडियल फ्लूइड क्या होता है वो भी समझ लेते हैं। आइडियल फ्लूइड एक खास तरह का होता है जिसकी कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं खास, जैसे वह इनकम्प्रेसिबल होता है। इनकम्प्रेसिबल का मतलब आपको पता होगा कि अगर इस पर हम प्रेशर डालेंगे ऐसे फ्लूइड पर तो वह कंप्रेस नहीं होगा, वह दबेगा नहीं। कहने का मतलब उसकी जो डेंसिटी होगी वो आफ्टर प्रेशर भी कांस्टेंट रहती है। नेक्स्ट है नॉन विस्कियस। नॉन विस्कियस का मतलब होता है कि ऐसा फ्लूइड है जिसकी डिफरेंट लेयर के बीच में फ्रिक्शन नहीं होती, इसके बीच में फ्रिक्शन जीरो होती है। नेक्स्ट हम कह सकते हैं स्टीडी फ्लो, यानी कि इसका जो फ्लो होता है बहुत स्मूथ होता है। इररोटेशनल होता है फ्लो इसका। इररोटेशनल फ्लो का मतलब है कि इसके मॉलिक्यूल्स होंगे वह रोटेशनल फ्लो नहीं करेंगे, सीधा आगे की तरफ फ्लो करते हैं। इसका हम एक और भी लिख सकते हैं कि इसका जो फ्लो होता है स्ट्रीम लाइन फ्लो होता है, स्ट्रीम स्ट्रीमलाइन फ्लो कहने का मतलब इसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो एक साथ आगे की तरफ बढ़ते हैं। जैसा कि आपको पता है ये जो ट्यूब होती है यह नॉन यूनिफॉर्म है, यानी कि ये वाला एरिया इसका ज़्यादा है, ये वाला एरिया इसका कम है। और ये जो लिक्विड क्या इनकम्प्रेसिबल है, यानी कि इसकी डेंसिटी सेम रहती है। कहने का मतलब जितना लिक्विड इधर से एंटर करता है उतना ही लिक्विड उधर से पर सेकंड बाहर निकालता है। मान लीजिए एक सेकंड या कोई टाइम पीरियड ले लेते हैं, एक सेकंड दो सेकंड, मान लीजिए दो सेकंड में जितना लिक्विड इधर एंटर किया उतना ही लिक्विड दो सेकंड में उधर से बाहर निकला। लेकिन ये वाला एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या है, बड़ा है, तो इधर से ज़्यादा लिक्विड एंटर होगा, तो इधर से अगर उतना ही लिक्विड बाहर निकलना तो उसे ज़्यादा स्पीड से निकलना पड़ेगा। तो इस तरह से Equation of Continuity हमें यह भी बताती है कि सकते हैं जहाँ पर ट्यूब का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन बड़ा है वहाँ पर वेलोसिटी कम होगी, और जहाँ एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कम होगा वहाँ पर वेलोसिटी लिक्विड की ज़्यादा होगी। इस तरह से हम कह सकते हैं जो रेट ऑफ फ्लो होता है इसमें वह हमेशा कांस्टेंट रहता है। तो इसमें लिख सकते हैं रेट ऑफ फ्लो जो होगा फ्लूइड का, वो फ्लूइड का वो या कह सकते हैं हम उसे एक और नाम से बोल सकते हैं volume of fluid flowing per unit time, per unit time. तो जो कैपिटल वी का मतलब आपने याद रखना हुआ है वॉल्यूम, और जो स्मॉल we होता है उसका मतलब होता है वेलोसिटी। इसमें अक्सर कंफ्यूजन होती है, कैपिटल वी वॉल्यूम को डिनोट करता है और जो स्मॉल we होता है वेलोसिटी को। आप स्मॉल we को कुछ इस तरह से भी डोनेट कर सकते हैं। अब ये वॉल्यूम कैसे निकालना है, वॉल्यूम का फॉर्मूला अगर बताऊंगा, अगर हम इस पाइप के स्मॉल एरिया को ले लेते हैं, पाइप के, चलो मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ। मान लीजिए हम पाइप का कुछ छोटा सा एरिया ले लेते हैं, ये हमने ले लिया एरिया, और इसके अंदर क्या फ्लो हो रहा है, लिक्विड, ये फ्लूइड फ्लो हो रहा है इसके अंदर से। और अगर हम इसका क्रॉस सेक्शन को हमने मान लिया को ए से डिनोट किया, और ये जितने टाइम में इतने क्रॉस सेक्शन को, इतने एरिया को इसने कवर किया, एक क्रॉस सेक्शन से दूसरे क्रॉस सेक्शन तक, उसको हमने मान लिया टाइम में डेल्टा टी, क्योंकि बहुत स्मॉल टाइम हम मान ले रहे हैं यहाँ पर। और जितना डिस्टेंस, जितना ये लिक्विड डिस्प्लेस हुआ उसे हम मान लेते हैं डेल्टा एस। तो वॉल्यूम कैसे निकलता होता है, वॉल्यूम का फार्मूला क्या होता है, एरिया मल्टीप्लाई डिस्टेंस, या कह लो एरिया मल्टीप्लाई डिस्प्लेसमेंट। तो वॉल्यूम का फार्मूला क्या होता है, एरिया मल्टीप्लाई डिस्प्लेसमेंट। और यहाँ पर हमने वॉल्यूम किसको कंसिडर करना है, volume of fluid flowing per unit time, यानी कि पर यूनिट टाइम ले रहे हैं। तो अगर हम इसको पर यूनिट टाइम में कन्वर्ट करते हैं वॉल्यूम को पर यूनिट टाइम में, तो अपॉन में क्या लेंगे, टी। और डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम क्या होता है, वेलोसिटी। तो इस तरह से जो वॉल्यूम है ये हमारा कह सकते हैं ऐसे ए वी, यानी कि एरिया मल्टीप्लाई वेलोसिटी, क्योंकि ये पर यूनिट वॉल्यूम है। रेट ऑफ फ्लो फ्लूइड क्या होता है, area of cross section multiply velocity. और ये डिफाइन हमें कहती है कि एवरी पॉइंट पे एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन और वेलोसिटी का जो प्रोडक्ट है वह इक्वल है। अब इस पाइप के एंड को हम नेम दे लेते हैं, इसे हमने नेम दिया ए, इस जहाँ से लिक्विड एंटर हो रहा है उसे हमने नेम दिया ए, जहाँ से बाहर जा रहा है उसे हमने नाम दे लिया बी। तो वॉल्यूम ऑफ लिक्विड या फ्लूइड लिख सकते हैं एट पॉइंट ए हम मानेंगे ए वन we one, और volume of liquid at point B हम मानेंगे ए टू we to. ये देखो ए टू we to, जहाँ से यहाँ से लिक्विड एंटर हो रहा है, यहाँ से लिक्विड बाहर निकल रहा है। इसी तरह से mass of liquid at point A क्या होगा, अगर हम डेंसिटी का फार्मूला देखें, डेंसिटी का फार्मूला आपने किया हुआ है, वो क्या होता है, mass upon volume. Capital V से आपने याद वॉल्यूम होता है। या कह लो हमने मास की वैल्यू निकालनी है तो वॉल्यूम इधर चला जाएगा डेंसिटी की तरफ, तो ये बन जाएगा डेंसिटी मल्टीप्लाई वॉल्यूम क्या होता है, मास। तो वॉल्यूम को, या ये हमारा वॉल्यूम है, अगर इसके साथ डेंसिटी लगा दे तो क्या बन जाएगा, मास। तो क्लियर हो गया मास की, की कैलकुलेशन कैसे हो सकती है वॉल्यूम के फॉर्मूले से, वॉल्यूम मल्टीप्लाई डेंसिटी। तो ये हमारा वॉल्यूम है, तो इसके साथ हम लगा देंगे ए वन we one और डेंसिटी, इसे नाम दे लेते हैं डेंसिटी वन। इसी तरह से mass of liquid at point B का नेम हो जाएगा ए टू we to और ये डेंसिटी का सिंबल यानी कि रो जिसे बोलते हैं, हल्का सा पी जैसा जैसा होता है, रो टू। अब ये जो लिक्विड है ये क्या है, आइडियल फ्लूइड है, यानी कि स्टेडी फ्लो है। क्या लिख सकते हैं, इफ, क्या लिख सकते हैं, इफ फ्लो इज स्टेडी, यानी कि स्मूथली ये फ्लो कर रहा है स्टेडी जितना, यानी कि तो फिर मास होता है इक्वल। तो इफ फ्लो इज स्टेडी कहने का मतलब इसका फ्लो जो स्टेडी है, क्योंकि ये आइडियल लिक्विड है, तो जितना मास इधर एंटर हो रहा है उतना ही मास वहाँ से बाहर निकल रहा है, तो फिर इन दोनों की वैल्यू आपस में क्या होगी, इक्वल होगी। जैसे हम लिख लेंगे ए वन we one रो वन इक्वल टू है ए टू वी टू और ये रो टू। और नेक्स्ट आइडियल फ्लूइड है तो ये इनकम्प्रेसिबल भी होता है, तो इफ जो लिक्विड है वह इनकम्प्रेसिबल हो, इफ लिक्विड इज इनकम्प्रेसिबल, अगर लिक्विड इनकम्प्रेसिबल हो तो क्या होता है, डेंसिटी यानी कि वो दबता नहीं है प्रेस किए पर, तो डेंसिटी जो होती है वह कांस्टेंट रहती है। कहने का मतलब ए एंड और बी एंड दोनों पर डेंसिटी क्या होगी, सेम होगी। तो हम लिख सकते हैं कि जो रो की वैल्यू होगी रो वन इक्वल टू होगा रो टू, इसे हम सिंपल रो से भी डिनोट कर सकते हैं। अगर हम इसे, इसे सिंपल रो से डिनोट करते हैं तो ये आपस में क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि डेंसिटी की वैल्यू सेम है तो ये आपस में कैंसिल हो गया और हमारे पास फाइनल इसकी वैल्यू आ जाएगी A one V one equal है ए टू और वी टू। कहने का मतलब पाइप में area of cross section and velocity दोनों का प्रोडक्ट किसी भी पॉइंट पर पाइप में कांस्टेंट है, कांस्टेंट है। जो नेक्स्ट इसके बाद हम डेरिवेशन कर रहे हैं, डेरिवेशन ऑफ बर्नौली थ्योरम, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या अगर आपको यहाँ पर थंबनेल नजर आ रहा है तो वहाँ पर क्लिक कर कर आप देख सकते हैं। Thanks for watching.